नमस्कार, आज हम प्रायिकता का भाग 3 पढ़ेंगे। इसमें क्या-क्या होगा आइए देखते हैं। भाग 3 में हम देखेंगे कि हमने पहले भाग में और दूसरे भाग में क्या-क्या पढ़ चुका है। हमने जो भी पढ़ा है उसका एक बार रिवीजन करेंगे। इसके बाद वेज प्रमेय की बारीकियां जानेंगे। वेज प्रमेय के उन नियमों को भी जानेंगे जिनके आधार पर हम दैनिक जीवन की समस्याओं को हल करते हैं। इसके अलावा उससे संबंधित कुछ प्रश्न और देखेंगे। तो सबसे पहले जो हमें वेज प्रमेय के लिए आवश्यक है उन बातों का दोहरान करते हैं। वेज प्रमेय के लिए सबसे मुख्य चीज वो है संपूर्ण प्रायिकता की प्रमेय, और संपूर्ण प्रायिकता के लिए सप्रतिबंध प्रायिकता का पता होना तो बहुत जरूरी है। संपूर्ण प्रायिकता यानी कुछ घटनाएं हों, उन कुछ घटनाओं में से कॉमन रूप से कोई एक घटना हो रही हो, तो उस कॉमन रूप से जो घटना हो रही है उस घटना की प्रायिकता निकालना कुल प्रायिकता कहलाता है। छोटा सा उदाहरण देखते हैं। हमारे पास दो कलश हैं। उन दो कलशों में एक में भी लाल और काली गेंदें हैं, दूसरे में भी लाल और काली गेंदें हैं। हमने रैंडमली यादृच्छिकता से कोई एक कलश चुना और चुन करके हमने उसमें से एक बॉल निकाली। उस बॉल को डाले बिना हमने दूसरी बॉल निकाली। अब चूंकि दूसरी बॉल लाल हो, इसकी प्रायिकता निकालना, या हम ऐसे कह सकते हैं हमने पहले उन कलशों को चुना, चुन करके लाल बॉल आए, इसकी प्रायिकता निकालना, ये सब कुल प्रायिकता में आता है, क्योंकि एक घटना जो पहले हो चुकी है उसके बाद दूसरी घटना की प्रायिकता निकालना, लेकिन चूंकि पहले कई घटनाएं हैं उन सारी घटनाओं से दूसरी घटना निकालना वो हमारा कहलाता है कुल प्रायिकता। इसमें आपने देखा था कि पी ए जो बाद की घटना थी और ई जे यानी ऐसी घटनाएं जो पहले हो चुकी हैं, उन हो चुकी घटनाओं से एक ही प्रायिकता निकले। इन दोनों को यदि हम गुणा कर दें तो हमारा गुणन नियम लग जाएगा। एक से लेकर जितनी भी पहले की घटनाएं हैं उन सबके गुणनों को जमा कर दें तो हमारे पास कुल प्रायिकता पता चल जाएगी। इसका उपयोग वेज थ्योरम में क्या होगा, कैसे होगा और वेज थ्योरम किसे कहते हैं, आइए आगे देखते हैं। वेज प्रमेय, एक प्रतिदर्श समष्टि का विभाजन। यह भी आपने देखा था कि इसमें म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव, इन दो चीजों को आपने मुख्य रूप से देखा था कि ऐसे इवेंट जिनमें कोई भी कॉमन नहीं हो, दूसरा जितने भी इवेंट हैं अगर उन सबकी प्रायिकता को जोड़ दिया जाए तो प्रायिकता एक आए, अर्थात उन सबके अंदर जो एलिमेंट्स हैं, अवयव हैं, वो सब सैंपल स्पेस के, यानी जो प्रतिदर्श समष्टि है उसके बराबर हों। और तीसरी बात, कोई भी घटना ऐसी ना हो जिसकी की प्रायिकता शून्य हो। ये तीन ऐसी कंडीशन हैं, इन कंडीशनों के आधार पर, इन शर्तों के आधार पर या इन प्रतिबंधों के आधार पर हम वेज प्रमेय को आसानी से समझ सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। इसमें वेज प्रमेय में जो मुख्य बातें हैं वो है ई वन, ई टू, इस तरह से कई घटनाएं हमें हो रही हैं। ऐसी घटनाएं जब हो रही हैं तो उनसे हमें कोई दूसरी घटना, ये घटनाएं हमें दे रखी हैं, इनको दिया हुआ मान करके कोई दूसरी घटना हमारे लिए ए हो रही है जो कि शून्येतर है, यानी जीरो से ज्यादा है। अगर ऐसा है तो प्रतिलोम वास्तव में प्रायिकता वेज प्रमेय होती है। जब कुल प्रमेय दे रखी हो, कुल प्रायिकता मालूम हो और हमें कुल प्रायिकता दी हुई ज्ञात हो या दे रखी हो और हम पहले वाली जो घटनाएं हैं अगर उनकी प्रायिकता निकालें, इसको कहते हैं प्रतिलोम, तो उल्टा हो जाना। जैसे हमने कलश का उदाहरण देखा था, कलश में ए, लाल और काली गेंदें हैं, आपने लाल गेंद निकाली, बिना डाले दूसरी गेंद निकाली, दूसरी गेंद लाल होगी, इसकी प्रायिकता तो कुल प्रायिकता हो गई। प्रश्न को उल्टा कर दें कि यदि दूसरी गेंद लाल है तो आपको प्रायिकता बतानी है कि वो बॉल पहले वाले कलश से निकली थी, या अगर दूसरी गेंद लाल है तो आप बताइए कि ये गेंद दूसरे वाले कलश से निकली है। अर्थात अगर हमें बाद के घटना की प्रायिकता पता हो, उसे हमें दिया हुआ मान लें, तो जो पहले की घटनाएं हैं उनकी प्रायिकता निकालना वास्तव में वेज प्रमेय कहलाता है। इसीलिए अब चूंकि दिया हुआ कौन सा हुआ, कुल प्रायिकता, तो कुल प्रायिकता दिया हुआ होने के कारण से हमें जो कुल प्रायिकता है उसको हमने हर में रख दिया, क्योंकि हमें ये दे रखा है और इसका और इसका यानी जिसकी कि हमें घटना पता करनी है, अर्थात ए दे रखा है, ए यानी दूसरी जो घटना है वो दे रखी है, पहले वाली घटना पता करनी है, तो पहले वाली का पता करना, इसलिए ई आई स्लैश जे आ गया, ए आ गया। और इसके बाद हमें पता है कि इनका पी ई यानी इसकी पहले इवेंट की घटना, इसके कारण से दूसरे की घटना, वो इसका फेवरेबल यानी अनुकूल प्राय घटना हो जाएगी और नीचे कुल घटनाएँ आ जाएँगी, जितनी भी पहले की घटनाएँ हैं उनको दिया हुआ मानकर पहले वाले की पता कर लेंगे। यही तो बेज प्रमेय है जो सबसे आसान है। अगर आपको कुल प्रायिकता पता है, सप्रतिबंध प्रायिकता पता है, तो बेज प्रमेय केवल इसको प्रतिलोम करते ही आ जाएगा। आइए आगे देखते हैं। इसमें अगर कैसे आया हमें यह देखना हो तो हम क्या देखते हैं कि P I A slash A निकालना हो तो पहले दोनों का हमने पढ़ा है, सप्रतिबंध प्रायिकता में हम लोग पढ़ चुके हैं कि अगर सप्रतिबंध है तो ए पहले दे हो चुकी है, ई आई को पता करना है, तो दोनों की उभयनिष्ठ और जो हो चुकी है उसकी प्रायिकता हर में हो चुकी है, उसकी प्रायिकता जब हर में रखेंगे और जो उभयनिष्ठ के हिसाब से गुणन नियम लगाएँगे तो गुणन नियम हमने ये लगा दिया। इस गुणन नियम के बाद हमने पी ए की वैल्यू रखी। पी ए की वैल्यू रखने के बाद यानी संपूर्ण प्रायिकता की रखने के बाद हम ये देखेंगे कि हमारे पास बेज प्रमेय यानी प्रतिलोम प्रायिकता निकालना आसानी से हो जाएगा। आइए कुछ प्रश्न देखते हैं। एक थैले में चार लाल और चार काली गेंदें हैं और एक अन्य थैले में दो लाल और छह काली गेंद हैं। दोनों थैलों में से एक को यादृच्छा चुना जाता है और उसमें एक गेंद निकाली जाती है जो कि लाल है। इस बात की क्या प्रायिकता है कि गेंद पहले थैले से निकाली गई है? इस प्रश्न में, जो कि बहुत आसान प्रश्न है, हमें दो तीन चीजों पर फोकस करना होगा। पहली चीज कि आपको ये जो यादृच्छा दे रखा है इस पर फोकस करना होगा, अर्थात जो थैला चुनना है हमें नहीं पता कि वो कौन सा थैला मैंने चुन लिया, रैंडमली चुनना है। मेरे पास ऐसे समझो जैसे आँख पर काली पट्टी बंधी हो, मुझसे कहा गया अच्छा जी एक चुन लो बिना देखे। तो जब आप रैंडमली चुन रहे हैं इसका मतलब ये भी एक प्रायिकता हो गई बैग चुनने की। तो मैं मान लेता हूँ कि पहले बैग को चुनने की घटना E1, दूसरे बैग को चुनने की घटना ई टू है, तो मुझे पी ई वन यानी पहला बैग चुनना, पी ई टू यानी दूसरा बैग चुनना। चूंकि दो बैग हैं, एक चुनना है तो दो में से एक चुनना है, तो दोनों की प्रायिकता एक बटा दो हो जाएगी। इसके बाद दूसरा आपको ध्यान देना है कि उसमें से एक गेंद निकाली जाती है जो कि लाल है, यानी हमें दे रखा है कि जो गेंद निकाली है वो लाल है। यहां अगर प्रश्न बदल देते कि आपको बताइए कि जो गेंद निकाली है वो लाल है या इसकी प्रायिकता पता कीजिए, तब हो जाता कुल प्रायिकता। लेकिन यहां इन्होंने क्या किया है कि जो दूसरी गेंद है उसको दिया हुआ है, यानी हमें पता है कि वो लाल है। तो मान लेते हैं तीसरी एक और लेट कर लेते हैं, ए, ए हमने वो ले लिया जो लाल गेंद है, लाल गेंद चुनना। इस बात की क्या प्रायिकता है कि गेंद पहले थैले से निकाली गई, प्रतिलोम प्रायिकता हो गई। प्रतिलोम कैसे हो गई? अब हमें लाल पता है, अब ये गेंद पहले थैले से आई है ये पता करना है, इसी को तो बेज प्रमेय कहते हैं, है ना। तो प्रतिलोम पता करते हैं। हमें क्या करना होगा, सबसे पहले पी ई वन और पी ई टू पता कर चुके हैं। इसके बाद हमें ए यानी लाल बॉल की प्रायिकता, कब, जबकि बैग पहला चुना हो। तो पहले बैग में लाल बॉल हैं चार, कुल बॉल हैं आठ। यदि मैंने दूसरा बैग जो कि पी ई टू है, ई टू है, उसमें लाल बॉल हैं दो, कुल बॉल उसमें भी आठ हैं, तो ये हो जाएगा दो बटा आठ। ये मुझे पता लग गया। कुल प्रायिकता में से अब मुझे बताना है कि वो पहले बैग की है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे बेज थ्योरम से पता करना है पहले बैग की प्रायिकता, जबकि मुझे ये पता हो कि वो लाल बॉल है, तो P E one slash A करेंगे। ये प्रतिलोम हो गया, और प्रतिलोम हो गया तो इसमें सबसे पहले पी ई वन क्योंकि अनुकूल लिखते हैं, गुणा में प्रायिकता ए स्लैश ई वन और नीचे कुल प्रायिकता। कुल प्रायिकता में निश्चित तौर पर पी ई वन गुणा P A slash E one, इसके अलावा एक और भी तो इवेंट है और वो है दूसरा बैग, इसकी प्रायिकता गुणा प्रायिकता लाल बॉल की दूसरे बैग से।
ऐसा लिखने के बाद अगर तीसरा होता तो प्लस करके तीसरा आ जाता। इसमें हमें सिर्फ इनके मान रख देने हैं। ई वन का मान एक बटा दो गुणा ए स्लैश ई वन चार बटे आठ पूरा बटा, पहला वाला तो ऐसे कैसे ही है, एक बटा दो गुणा चार बटे आठ जमा दूसरे बैग की प्रायिकता भी एक बटा दो गुणा P A slash E two, ये है आपकी दो बटा आठ। इसको आप जब गुणा भाग करें तो बहुत आसान गुणा भाग है। इसमें आपको बहुत ज्यादा गुणन में नहीं जाना, बहुत ज्यादा गणना में भी नहीं जाना। कैसे? आप देखो जो अंश है इसमें न्यू हर कितना है, अंश का हर, अंश का हर है दो गुणा आठ। अब जरा नीचे वाले का देख लो, नीचे वाले में दो संख्याएं हैं, एक ये वाली है, एक ये वाली है। यहां भी दो गुणा आठ है, यहां भी दो गुणा आठ है। कई विद्यार्थी क्या करते हैं, यहीं पर इनको काट देते हैं। यहां काट देने से एक तो समय भी गया और ना केवल समय गया, आगे गणना कठिन हो गई। अब देखो कितनी आसान है इसमें, यहां भी दो गुणा आठ, दो गुणा आठ, यानी नीचे अगर आप लघुत्तम लोगे तो दो गुणा आठ ही आएगा, ऊपर भी दो गुणा आठ है, कट गया। आप बारहवीं कक्षा में हो इसलिए आपको सीधा लिखना चाहिए। इनको हटा करके एक को चार से गुणा किया चार, नीचे चूंकि दो गुणा आठ और दो गुणा आठ नीचे हर था जो कट चुका है, बचा क्या, चार एकम चार जमा दो एकम दो। इस तरह से आप अगर गणना पर जाओगे तो आपको बहुत आनंद आएगा और इसका फाइनली आ जाएगा चार बटा छह। हाँ, फाइनल उत्तर निकालते समय आप इसका बिल्कुल एक्यूरेट निकालना और वो हो जाएगा दो बटा तीन। है ना आसान? आइए एक और देखते हैं। माना कि कोरोना का परीक्षण पॉजिटिव व्यक्तियों के लिए 90% पता लगाने में और 10% पता नहीं लगाने में सक्षम है। कोरोना से स्वतंत्र व्यक्तियों के लिए परीक्षण 99% सही पता लगाता है, जबकि 1% व्यक्तियों के लिए पॉजिटिव बताता है। एक बड़ी संख्या जिसमें 0.1% व्यक्ति कोरोना से ग्रस्त हैं, उनमें से एक व्यक्ति यादृच्छिक चुना जाता है और उसका परीक्षण किया जाने पर रोग विज्ञानी कोरोना पॉजिटिव बताता है।
कोरोना पॉजिटिव होने की प्रायिकता क्या होगी? कोरोना पॉजिटिव प्रायिकता क्या होगी? अब इस प्रश्न को दिखने में जो बड़ा लग रहा है, अगर हमने इसके छोटे-छोटे हिस्से कर दिए तो ये प्रश्न हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। छोटे हिस्से कैसे, एक एक करके समझते हैं कि कोरोना का परीक्षण, कोरोना हो या किसी भी चीज़ का हम परीक्षण जब कराने जाते हैं, कोई भी लैब टेस्ट कराते हैं, कोई भी लैब कभी भी 100% अपने रिजल्ट का दावा नहीं करती, ये ध्यान रखना। तो यहां भी जो कोरोना का जो टेस्ट हुआ उसमें हमने मान लिया कि क्या-क्या रिजल्ट आ रहे हैं। तो रिजल्ट ये आ रहे हैं कि अगर कोई कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति है, उसने जब टेस्ट कराया तो 90% तो पता लगाने में, अर्थात कोरोना पॉजिटिव है, टेस्ट में भी पॉजिटिव 90% लोगों को बता दिया। लेकिन 10% ऐसे छोड़ दिए जो वास्तव में कोरोना पॉजिटिव थे, लेकिन रिपोर्ट में आ गया कि वो कोरोना पॉजिटिव नहीं है, अर्थात नेगेटिव है। इसी प्रकार से अगर कोई कोरोना नहीं है, यानी कोरोना से स्वतंत्र है, उसे कोरोना नहीं है, लेकिन टेस्ट तो सभी कराते हैं, तो जब टेस्ट कराया तब क्या आया कि जी 99%, निन्यानवे प्रतिशत तो उसको बता दिया कि हाँ जी आपको कोरोना नहीं है, लेकिन 1% ऐसा भी चांस है कि वो कह दें कि नहीं जी आपको कोरोना है। तो 1% ऐसे व्यक्ति जिसको कोरोना नहीं था लेकिन टेस्ट में पॉजिटिव आ गया, तो दो हिस्से हो गए। तीसरा हिस्सा, अब यहां आते हैं एक बड़ी संख्या जिसमें 1% व्यक्ति कोरोना से ग्रस्त है। आज कोई कॉलोनी है, हम मान लेते हैं कि उस कॉलोनी में 0.1% व्यक्ति कोरोना से पॉजिटिव है, यानी कोरोना से बीमार है। हमने क्या किया, उनमें से एक व्यक्ति को यादृच्छिक चुना। यादृच्छिक यानी हमें पता नहीं था, पहले से उसके लक्षण भी नजर नहीं आ रहे हैं, हमने तो रैंडमली चुन लिया। अब रैंडमली चुना है तो हमें क्या पता कि उसको कोरोना पॉजिटिव था कि नहीं था, लेकिन जो रिपोर्ट आई वो बड़ी अच्छी आई, और रिपोर्ट के आने के बाद उसकी रिपोर्ट बताई कि जी पॉजिटिव है। अब जरा सोचो, रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, हमें नहीं पता कि वो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव था या नेगेटिव था, दोनों केस में पॉजिटिव आ सकता है। तो प्रोबेबिलिटी में क्या है कि उस व्यक्ति की वास्तव में कोरोना पॉजिटिव होने की प्रायिकता क्या होगी कि जिसको कोरोना पॉजिटिव बताया है वो वास्तव में कोरोना पॉजिटिव है, यानी ये प्रतिलोम हो गया, यानी बेस थ्योरम हो गई। तो सबसे पहला काम जो हमें दे रखा है कि हमें दे रखा है कि एक बड़ी संख्या जिसमें 0.1% व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या है कि जो रेस्ट है वो कोरोना नेगेटिव है। तो समाज में या कॉलोनी में पॉजिटिव होना या नेगेटिव होना, इसकी प्रायिकता को हम E1 और E2 लेंगे। अर्थात मैंने E1 मान लिया कोरोना पॉजिटिव, तो अगर E1 कोरोना पॉजिटिव लिया मैंने तो P E1 समाज में पॉजिटिव व्यक्ति वो कितने हैं, 0.1 प्रतिशत, अर्थात एक बटा एक हजार। कोरोना नेगेटिव यानी जिसको कोरोना नहीं है उसको मैंने मान लिया E2, तो उनकी जो प्रायिकता होगी एक हजार में से एक घटा दें तो ये बचेगा नौ सौ निन्यानवे बटा एक हजार। जीरो पॉइंट एक प्रतिशत कोरोना से ग्रस्त हैं। E1 यानी जो कोरोना है एक बटा एक हजार, क्योंकि एक हजार में से एक व्यक्ति पॉजिटिव है, तो जो नहीं है वो है नौ सौ निन्यानवे व्यक्ति हजार में से। तो इस तरह से E1 और E2 ले लिया। ए मैंने मान लिया ऐसे व्यक्ति जो कोरोना पॉजिटिव हैं। क्यों माना? क्योंकि मुझे जो रिपोर्ट आई है वो आई है कोरोना पॉजिटिव की, तो ए मैंने इवेंट मान लिया, रिपोर्ट पॉजिटिव आना, एक्चुअली में है या नहीं है वो नहीं कहते, एक्चुअली में तो होने की प्रायिकता एक बटे एक हजार और नहीं होने की नौ नौ सौ निन्यानवे बटे एक हजार, लेकिन रिपोर्ट पॉजिटिव है ये मैंने ए मान लिया। अब रिपोर्ट पॉजिटिव तो दोनों केस में हो सकती है, वह निकाल लेते हैं। तो probability of A slash E one, अर्थात उस व्यक्ति को कोरोना था और पॉजिटिव ही आ गया, कोरोना था और पॉजिटिव ही आ गया, इसकी प्रायिकता हो गई नब्बे बटा सौ, नाइन्टी परसेंट है। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि उस व्यक्ति को कोरोना नहीं हो, और अगर उसको कोरोना नहीं है और पॉजिटिव आ गया, कोरोना से स्वतंत्र है, पॉजिटिव आ गया एक प्रतिशत, अर्थात एक बटा सौ। ये हमारा कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट दोनों केस में पता लग गई। अब हमें पता क्या करना है? हमें पता करना है ऐसे व्यक्ति की प्रायिकता जो वास्तव में कोरोना पॉजिटिव हो, और पॉजिटिव हमने E one माना है, तो हमें निकालना है E one slash A, P E one slash A, अर्थात ऐसे व्यक्ति की प्रायिकता निकालनी है जिसको वास्तव में कोरोना था और उसकी रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई, तो ये प्रतिलोम हो गया। इसके लिए आप जानते ही हो कि सबसे पहले P E one into P A slash E one, बटे में हम पी ए पी ए मतलब आपको पता है, मैंने यहाँ पर पूरा नहीं लिखा क्योंकि पी ए यानी संपूर्ण प्रायिकता संपूर्ण प्रायिकता मतलब पी ई वन गुणा P A slash E one जमा पी ई टू गुणा P A slash E two, इसी को तो कहते हैं ना, तो कुल प्रायिकता हो गई। इसके बाद जब आप वैल्यू डालोगे पी ई वन यानी एक बटा एक हजार, ए स्लैश ई वन नब्बे बटा सौ पूरे के बटे, ये तो पहला तो ऐसे ऐसे कैसे रहेगा, एक बटा एक हजार गुणा नब्बे बटा सौ जमा P E two, P E two मेरा आ रहा है नौ सौ निन्यानवे बटे में हजार गुणा P A slash E two मेरा आ रहा है एक बटा सौ। जो हमने पिछले प्रश्न में देखा था, यहां भी हर एक हजार गुणा सौ, नीचे हर एक हजार गुणा सौ, यहां भी हर एक हजार गुणा सौ, अर्थात वही तरीके से आप अगले में नब्बे गुणा एक यानी नब्बे बटे में नब्बे जमा नौ सौ निन्यानवे करके आसानी से इस तरह के प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो आपने देखा कितने अच्छे ढंग से अगर आपने कितना भी बड़ा प्रश्न आ जाए, यदि आप उसके छोटे-छोटे हिस्से करके और करना शुरू करते हैं तो बहुत आसानी से आप इन प्रश्नों को हल कर सकते हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह के प्रश्नों के माध्यम से आप दैनिक जीवन की समस्याओं को भी हल करना सीखे होंगे, पूरे अभ्यास को और इसके जो उदाहरण हैं उन्हें भी आप बहुत आसानी से कर लेंगे। एक बार देख लेते हैं कि आज हमने क्या-क्या देखा। हमने देखा कि इसकी जो विभाजन है, पार्टीशन ऑफ सैंपल स्पेस, यानी प्रतिदर्श समष्टि का विभाजन कैसे कैसे किया जाता है, जिनके आधार पर वेज प्रमेय को समझा जाता है। हमने थोड़ा सा संपूर्ण प्रायिकता की प्रमेय को भी समझा, क्योंकि उसी के आधार पर हम बेस थ्योरम को पता कर सकते हैं। और इसके बाद हमने बेस थ्योरम को देखा कि बेस थ्योरम क्या होती है। तो संपूर्ण प्रायिकता से बेस थ्योरम पता करना और फिर इससे संबंधित कुछ प्रश्न देखे थे। आप सबको अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।